यह लिखिट चरित्र एक चरित्र का सुरूप है लेकिन उस चरित्र का जो संदेश है दुनिया की दुख्वमुक्ति उसको आचरण में उसके पहले दो बार लाकी दिखाया गया तो वो भी उस पुस्तक की आवर्टी है ऐसे हम आज जो कर रहे हैं वो भी कार्यक्रम बदलके का ही कार्यकर है इस भावना से उसको करना तो स्वाभाविक क्यों संदके लोगों के लिए नहीं सभी के लिए कुछ बाते स्पष्टो हो जाती है एक तो हम ये सेवा क्यों कर रहे हैं कि उसकी प्रयरणा हमारी स्वार्थ की नहीं है अपने अहंकार की तुरुती आपनी किर्थी प्रसिद्धी के लिए ये नहीं जो लोग सहयोगी बनना चाहते उनको जानकारी हो इसलिए कुछ प्रसिद्ध करना पड़ता है अपने कार्य की रचना में हम सब को सविस्तार वृत्त ठीक ठीक पता चले इसलिए उसको प्रकाशित करना पड़ता है लोगों को प्रेणा मिले इसलिए भी ऐसे कार्य में आने वाले अनुभों का लेखन प्रकाशन करना पड़ता है पर हम तो अपना डंका बजाई के लिए हम यह काम नहीं कर रहे हैं हम काम कर रहे हैं यह अपना समाज है अपना देश है इसलिए इस स्वार्थ भय मजबूरी प्रतिक्रिया यह अहंकार इन सब बातों से रहित आत्मिय वृत्ती का परिपाक है यह सेवा और इसलिए इस सेवा में हम लोगों को निरंतर लगना है निरंकार वृत्ती से लगना है श्रिय दूसरों को देना है और अभी यह जो विशिश का आपत्ती है उसमें जो सेवा करनी है उसमें लोगों का प्रबोधन भी करना पड़ता है कई बाते बतानी पड़ती है तो बताने का परियान तब ही होता है जब हम उसका पालन करते है और इसलिए कोरोना की महामारी के समय में अपने स्वास्थ को सुरक्षित रखने के जो जो नियम विहित है और हम लोगों को बताने वाले हैं उन सबका पालन पहले अपने को करना है वो पालन करते हुए भी करना है घर के बाहर निकलना है लेकिन नियम बना है कि उसके लिए अनुमती चाहिए लोगडाउन है तो अनुमती पूरवक ही काम करना फीजिकल डिस्टंस रखना है अंतर रखना है वो अंतर रखकर काम करना पड़ेगा छोटी-छोटी बातों में भी सहज रखकर स्वयम उसके पालन का उदारन बनकर हमको लोगों को बताना है और हम यह कर सकते हैं महाबारी नहीं है उसने कहर मज़ता है लेकिन उससे डर जाने की अरुश्यत्ता नहीं है डरने से काम नहीं होता डरने से संकट का बल जादा बढ़ता है अपना संतुलन कायम रखके मन में भैका लवलेश न रखते हुए ठंडे दिमाग से करने हैं कैसे करने पड़ेंगे क्या क्या करना पड़ेगा इसकी योजना बनाकर हम काम करते हैं तो वो काम येशस भी होता है आत्म विश्वास युक्त ऐसा अपना सुन योजित प्रयास करना आ है और सातत्य पूरुक्ट प्रयास करना है क्योंकि ये बिमारी नहीं है इसमें निश्चित क्या क्या हो सकता है इसके अनुमान लगते जैसे ये अनुव Äता है वैसे ही पता चल रहा है और इसलिए अब ये कितना चलेगा पता नहीं जल्दी से जल्दी समाफ तो ये पूरा प्रयास हम करेंगे लेकिन जितने दिन चलेगा उतने दिन पीडित लोगों को रहाद देने के और ये बीमारी नव पहले उसके प्रयास जारी रखने पड़ेंगे लेकिन कुछ उसके जैब में पैसा था कुछ दिन जीने का सामान उसके पास था तो उसको पहले इसको खर्चा कर देते हैं और बिलकुल ही कफल लग होकर मर जाएंगे इसलिए वो बड़े शहर में गया क्यों वहाँ पर जुबा खेलेंगे जारा धन उड़ा देंगे फिर मर जाएंगे लेकिन उसको पता जला कि उस गाओं के पास उस शहर के पास एक बहुत लंबी चवड़ी जमीन थी जिसमें मैंगनीज मिलेगा ऐसा लगता था इसलिए दो तीन माइनिंग कमपनीज ने वहाँ आकर खुदाई की धाई सो फिट नीचे गए लेकिन मैंगनीज मिला नहीं नि जमीन खरीजी कर सके लेकिन वह 200 फिट की जमीन नहीं थी 200 फिट का लंबा चोड़ा गढ़ा गड़ा बना था उसको कौन खरीजेगा उस निलाम में कोई आया ही नहीं यहीं अकेला पहुचा इसलिए इसके जैब में जितने पैसे थे उतने में उसकी जमीन हो गई कि अब जो मजदूरा काम कर रहे थे उनको उस दिन की मजदूरी कमपनी ने डे दी थी तो उन्हों अभी बंदर करें कि पाच बज़े तक करें और बात ने छोड़े तो उसने का आपने पैसे लिया है तो पाच बज़े तक काम करो उन्हों पाच बज़े तक खुदाई की तीन फीट और खोदा उसमें जो नमुने मिले उसमें मैंगनीज मिल गया और कंगाल बना हुआ वह जिस्क में आया था कहानी अमरीका की है लेकिन उसका शीर्षक था डिफरेंस बिट्विन दिसक्सेस एंड फेलिवर इस थ्री फीट के अंतर के लिए अपना सातत्य ख़दान मालिकों नहीं छोड़ दिया तो वंचित रह गया और तीन फीट और खोदने का दम इसने दिखा नहीं चाहिए कि करते रहना चाहिए कि सबके लिए करना है कि इसमें कोई भेद नहीं है जो जो इसके पीडित है वह हमारे अपने हैं भारत ने तो जिन दवायों के और निदियात पर बंदी लगाई थी दुनिया के लिए उसको आठाकर थोड़ा बहुत अपने तरफ लु समय को वह बागएगे उसको देचेंगे क्योंकि यह हमारा है प्रसंगों कर तो है सब अपने हैं जो-गा जिसकी ईभशक्ता है उन्हीं सबकी सेवा है इतनी अपनी हम काम नहीं कर रहें इसलिए जो इसकाम में लेगे उन सब को साथ लेकर उन सब के साथ रहकर काम करना है कि सामुहिकता से काम करना है कि इस प्रकार से हम सेवा करेंगे लोगों को जो बताना है वो बताएंगे लोगों से जो करवाना है करेंगे आधार उसका काम अच्छा होना चाहिए सेवा का काम है उपकार तो है नहीं हम अपने लोगों का काम कर रहें इसलिए वो उत्तम होना तब चार उनके विशिष्टों का उलेक किया दृती दृती मती और दाक्ष यानि दक्षता सावधानी है सावधानी आवसक हैं हम काम करेंगे लेकिन हम काम करते रहें इसलिए काम करते करते हम भीमार नहों हो जाए इसलिए आजकल आयुश मंत्रा लेके द्वारा एक समर्थित काढ़ा है उसको हमने रोज पीना चाहिए बाकी मास्क लगाना अंतर रखना ये सारी बाते हाथ दोना स्वच्छता रखना हम स्वयम चिंता करें कि हम काम करने लाइक रहे अपनी मदद जिनको वास्तवित आवश्चक्ता उन तक पहुचे दूरत लोग भी रहते हैं दुनिया में वो हमारी मदद लेके चले न जारे इसलिए बहुत सावधानी पूर्वक सजक्ता से काम करना पड़ेगा कोई छूट न जाए जिसको आवश्चक है उन सबके पास मदद पहुचे ऐसा काम करना पड़ेगा बुद्धी ठीक रखनी पड़ेगी किसको किस बात की आवश्चक्ता है सामान्य सूचना है सबके लिए लेकिन कुछ विशेश आ रहीती है उसमें उस प्रकार की रहत मिले ऐसा प्रयत्न करना पड़ता है और इसलिए लीक में चलते हुए भी लीक का विचार करकर चलना पड़ता है अनुशासन में चलते हुए भी अनुशासन इतना लचिला होना पड़ता है कि अपने सेवा के दायरे में सेवा के लाभ लेने वालों में सब आवश्चक्ता जिनको है ऐसे लोग आ जाए फिर दुरूष्टी की बात है हम यह सब बताएंगे यह सब करवाएंगे तो आदते भी लोगों के ठीक रहें आदते ठीक न रखने के कारण भी यह बीमारी आती है तो यह अनुभों लोग ले रहे हैं अब उनकी मनोभूमी का तयार है तो हमने अच्छाई का प्रचार प्रसार भी लगे हाथ करते रहना चाहिए यह केवल कार्यकरम नहीं है इसमें से हम लोगों के जीवन को सुरक्षित कर रहे हैं और लोगों के जीवन को गड़ भी रहे है अपने पवित्र समाज का सवरक्षण और सरवांगिन उन्लती यह ह हमारी प्रतिद्या है और इसलिए उस दुर्ष्टी को ध्यान को काम करना है और धायर रखना है कितने दिन कितने दिन ऐसा करके नहीं होगा जब तक पूरा नहीं होता तब तक करते रहना है सतत करना है ऐसा करते रहना और ऐसा करते रहते समय यह जैसे गुण है हनुमान जी से वैसे विदूर नीती में बात बताईए दोशों को टालने के शट जोशा पुरुषेणेह हातव्याम भूति मिच्छताम जिस पुरुष को अपना विजय चाहिए अपना प्रभाव चाहिए अपनी खुशाली चाहिए उसको छे दोशों का हनन्द करना पड़ता है उनको द पिद्रा तंद्रा भयक क्रोध आलस्यम दीर्ग सुत्रता आलस्या और दीर्ग सुत्रता काम की नहीं है तत्परता चाहिए जब उपस्थि भारत का इस साथ के दोर में काम बहुत अच्छा हो रहा है इसका पहला कारण है कि तत्परता पूर्वक सारी उपाईयों जनाएं कि शासन प्रशासन ने लागू की और उतने ही तत्परता पूर्वक समाज के एक बहुत बड़े आउशन ने उसको अमल में लाया तो आलस्या नहीं किया कि दिर्गस उत्रता नहीं दिखाई इसको ध्यान में रखना चाहिए वह तत्परता अपनी कायम रखनी चाहिए निद्रा तंद्रा यहने असावधानी काम करते करते धुन लग जाती उसको तंद्रा कहते धुन लगना अच्छा है लेकिन तंद्रा अच्छी नहीं क्योंकि उसमें विचार नठ्ट होता है सोच समझ के सजग रहकर एक-एक कदम डालते हुए काम करना और भय और क्रोध को टालना लोगों को भय लगता है कि हमको क्वारंटाइन में डाल ले चुपने का प्रयास करते हैं कि लोगों को कुछ नियमों में बांदिया तो लोगों की ऐसी भावना होती है कि हम पर कुछ प्रति बंदर आ रहें अब संगल अपने और मार्च में ही तय करके जून अ करिर सारे कारेक बना कर दिये है जिसका ना लेकिन किसी की सकों लग भी सकता है कि सरकार करती सरकार का पर प्रतिबंद depiction कर रहे हम यह पादी प्रटिो Minister हम जानते हैं कि इसका लाब लेने वाली ताकत है और वो प्रयासरत है जिस प्रकार इस कोरोना के बीमारी का फैलाव अपने देश में हुआ है उसमें एक कार यह भी है परंतु दो बाते डहन में रखनी चाहिए जैसे इन सब का पालन सकारात्मक भाव से करना इस पर क्रोध नहीं करना इससे डर नहीं मन में रखना वैसे अगर किसी ने भयवश या क्रोध वश कुछ उल्टा सिधा कर दिया तो उस सारे समूहों को ही एक माप में लपेट कर उससे दुरी बनाना सर्वत्र दोश रखने वाले लोग होते हैं सामन्य लोगों के मन में कुछ आ सकता है सामन्य लोगों ने सबने खबरदारी लेनी चाहिए यह अपने देश का विशह है देशित का विशह है इसमें हमारी भूमी का सायोक की ही होगी कभी भी विरोत की नहीं होगी मन में किन्तु परंतु है उसका द्वेश कुरोत को भड़काने वाले लोग है उनके खेल चल रहे स्वार्थ के कारण होंगे ऐसे कुविचार रखने के कारण बहुत सारे लोग ऐसा प्रयास करते राजनीती भी बीच में आ जाती है यह जिनको करना जिनका चलता उनको चलता रहे इससे बचना यह लोग अपना कुछ बिगाड न ले इतनी साव मारे मन में इसके कारण प्रतिक्रियावश्क कोई खुनना स्वाशनी होनी नहीं चाहिए भारत का 130 करोड का समाज भारत माता का पुत्र है अपना बंदु है इस बात को ध्यान में रखना चाहिए भाया और क्रोड दोनों तरब से नहीं करना चाहिए और जो जो अपने अपने समुव के समझदार लोग है नेतृत्व करने वाले लोग है उन्होंने इससे अपने समुव को बचाना चाहिए और ऐसे भाया या क्रोडवश होने वाले कृत्यों में हम लोग नहीं है हम लोग समाज को सिखाना चाहिए ऐसा नहीं करते तो क्या होता है भारत के समाज को अतिशे वंद्य ऐसे दो सन्यासियों की हत्या अब उसको लेगे बैयान बाजी उगरे चलती है उसको एक बाजो रख दिया जाए परंतु यह कुर्ति होना चाहिए क्या कानून व्यवस्था को हाथ में लेना ऐसा जब होता है तो पुलिस ने क्या करना चाहिए यह सारी बात है सोचनी की बात है ऐसे संकट के घड़ी और ऐसे मन परंतु रहते हैं रह सकते हैं स्वाबाविक है उनके चपेट में न आके हम सारे भेग की स्वार्थ की प्रोर्तियों को अलग रख कर उनसे बचते हुए उनको उभरने न देते हुए देशित में सकारात्मक बनकर ही आगे बढ़ना चाहिए भया क्रोध यह जो दो दोश है तो ऊसको टालना चाहिए उन सन्याश के हत्या हुई श्यवाणा निरुपध्रवी लोग थे कि खोशिका कोई अपरा दोनो नहीं किया नहीं था धर्मा का आचारन करने वाले धर्मका आचारनACE फालांने वाले मानों उपकार करने वाले लोग थे कि उसका दुख्खाम सबके अठाइस तारीक को उनको श्रद्धान जली देने के लिए हिंदु धर्मा आचार्या स्वभा ने कुछ आवान भी किया है विशुवंदु परिशद ने जो कारेकम भी दिया है उसका हम सब लोग पालन करेंगे कि उनकी स्पूर्ची में अपनी श्रद्धान जली व्यक्ता करता हुआ इस विशे में मैं आगे बढ़ता हूं धाईर रखकर सारी बाते करनी चाहिए क्योंकि यह विमारी जाएगी लोगडाउन की आवस्चता नहीं रहेगी लेकिन जो अस्ता व्यस्तों हो गया उसको ठीक क करने में समय लगेगा हमने देखा है कही कही ऐसा हुआ भी है कि थोड़े से बंदन शीति लोने के पाद एकदम भीड़ हो गई फिर से उनको तितरवितर करना पड़ा यह अविवेक हो सकता है समाज में सामान्य व्यक्ति को ऐसे समय में दिशा देने वाले लोग होने अने समय में कई दिनों तक उसकी व्यवस्था कैसे खी उबताना भी पड़ेगा समाच कठा पहली इस सोचना भी पड़ेगा विद्या असपास के परिसर में छोटी संख्या में क्लासेस लगा सकते हैं क्या करके विद्याले की शिक्षा शुरू भी होगी और यह डिस्टें कायम रखने का पालन करेंगे फैक्टरी उद्योग शुरू होंगे तब भी भीड नहीं होगी अंतर रखकर अनुशासन से लोग चलेंगे इसके लिए चिंता करनी की आवश्यक्ता है याने राहत पहुचाने का काम शायद कम हो सकता है परंतु फिर से ये बिमारी न आये उतावली न हो इसके लिए समाज को दिशा देने का काम हमको करते रहना पड़ेगा ये सारे काम होने हैं तो समाज में एक सदभाव सदाचार सहयोग का वातावरन बनना चाहिए समाज के सारे जनमान्य लोगों को इकठा करके उनके द्वारा ये बात करवानी होगी समवाद रखना पड़ेगा अनुषासन पालन के बारे में स्वयम का उदारन और उपदेश उन लोगों को रखना पड़ेगा उसके लिए उनके साथ भी बात करनी पड़ेगी लोगों की खशमता प्रतिकार क्षशमता बढ़े कई आयुरिदिक उपाय है योग है वियायाम है तरह तरह के प्रणायाम है उपाय तो अपना शास्ता मंन्तरा ले भी बता रहा है और जगे जगे के चीकित सख भी बता रहे है उसका नित्य नियमित आचरण करने का एक क्रम कुटुमबो में चलना है एक कुटुमबो में सांसकार का वातावरण होना चाहिए शान्त दिमाग से किसी भी भय याने पैनिक के चपट में श्राइबम न आते हुए जो करना है वह करता है ठीक से करना इस प्रकार का सभाव बनने के लिए कुटुम्ब में भी उस प्रकार के सभाव का सब्सक्राइब कि इसके हमको प्रयास करने पड़ेंगे और प्रयास में वही करम रहेगा हमको उधारन बनना पड़ेगा हमको समुपदेशन करना पड़ेगा हमको अपनी सेवा से सब को जोड़ना पड़ेगा और सब का सहयोग जुटाना पड़ेगा यह बीमारी पहली बार आई है इस प्रकार की सारे दुनिया में एक साथ शायद ही पिछले और कुछ शतकों की इतिहास में विश्व पहली बार ऐसे संकट का सामना कर रहा है तो संकट तो है और हम लड़तो रहें लेकिन यह संकट कुछ रिका भी रहा है जैसे प्रदान मंत्री नहीं कहा सरपंचों को कि यह संकट हमको स्वावलम्ब्रों की सीख दे रहा है तो कई ऐसी बाते भी आ रही क्योंकि यह संकट जाएगा जो अस्तावियस्त हो गया उसको यथावकाश हम ठिक कर लेंगे लेकिन इस संकट के अनुभाव में कुछ सत्य फिर एक बार उजागर होके हमारे सामनी जो स्पष्ट कड़े हैं उनसे पाठ लेकर बोध लेकर अपने जीवन की रचना को उसके अनुसार परिवर्ति करने का एक बड़ा काम एक तरह से राष्ट्र पुन्र निर्मान का जो काम चल रहा है उसका अगला चरण उसको परिणाम में लाना पड़ेगा अब बहुत से लोग शहरों से चले गए अपने अपने गाओं में सब के सब वापस आएंगे क्या जो गाओं में रहे जाएंगे उनको रोजगार की क्या विवस्था होगी जो वापस अपने काम पर आंगे उनसको काम देने की जोगों की यह उनके मालिक liaison की स्थिती सके इसके लिए सबको कुछ न कुछ छोड़ना पड़ेगा उसके लिए मन की तेयारी करनी पड़ेगी समझदारी बरतनी पड़ेगी उसका भी उपदैस करना पड़ेगा उसको भी समझाना पड़ेगा और अगर स्वावलंबन यह इस आपत्ति का संदेश है तो स्वावलंब कि कमूर्जा खाने वाला रोजगार मुलक परियावरन को न विगाड़ने वाला ऐसा विचार हमारे ही पास है उसके आधार पर एक युगानुकूल रचना अपने अर्थनीती की अपने विकास नीती की अपने कांत्री की की हमको करनी पड़ेगी आधुनिक विज्ञान के आधार पर इसमें जो जो अध्यतन साहयक होता है वो लेते हुए परंपरा के आधार पर जो आज सुसंदर भी थे इस संकट के कारण फिर से एक बार हमको याद आ रहा है उन दोनों को मिलाते हुए हमको एक नए विकास के मॉडल का निर्मान करना लेकिन मात्र इन दोनों के करने सी नहीं होता समाज को भी इसमें कुछ करना पड़ता है कि समाज को स्वकावलंबन करना पड़ेगा यहां की बनी वस्तुए जहां तक संभव है उन्हीं का उप्योग करेंगे यहां जो बनता नहीं बिना उसके जीवन चलता है तो बिना उस योग में चलाएंगे ऐसी बहुत सी बाते अपने नित्य ववार में लानी पड़ेगी अपने अपने व्यक्तिगत और पारिवार के व्यवार में हम लोगों को स्वधेशी का पड़ेगा स्वधेशी का आचरण करने के लिए स्वधेशी के उत्पादन उपलब्द करने पड़ेगी उद्योजक निर्माता कारीगर सभी को इसके बारे में सोचना पड़ेगा और समाज को स्वदेशी पर दुढ़ों होना पड़ेगा विदेशों के ऊपर अवलंबन नहीं होना चाहिए ऐसा हमको समर्थ रहना पड़ेगा उसी प्रकार हमने अनुभो किया अब जो बाहर निकल कर नदियों को वगरे देख सके वो बताते हैं लेकिन हवा का तो हम सब लोग अनुभो कर रहे हैं कि परियावरण बहुत मात्रा में शुद्ध हो गया क्यों शुद्ध हो गया क्योंकि कुछ ख्रियाकलाब बंद हुए ज कौन से ऐसे क्रियाकलाब कम से कम कर सकते बिना उसके क्यां भी चल सकता है इसका विचार हमको करना पड़ेगा पानी जैविक तरीकों पर बल देकर गौफ पालन जैविक खेति आधिक इन पर जीवन चलाने का हम को अभ्यास अपना करना पड़ेगा अभी जो हमारा अभ्यास रासा निक खेती आधिका है उसको बदलना पड़ेगा उसके लिए सारे समाज का बनाना पड़ेगा शासन की नीतिव ऐसी बनेगी लेकिन जब आमाज उस प्रकार चलता नहीं तब तक उसका परिणाम नहीं होता कुटुम्बा में भी हमको और इस प्रकार के सांसकार करने पड़ेंगे बहुत दिलों के बाद जो भागदोर चल रही थी वो बंद हो गई तो अपने घर में रहने का सतत रहने का अनुबह बहुत लोगों को मिला घर को भी अच्छा लगा और हमको भी अच्छा लगा इसके बहुत अच्छे परिणाम होते हैं समवाद बढ़ता है समझदारी बढ़ती है सौमनस्य बढ़ता है और इसलिए कुटुम्ब में इन सारे बोदो की चर्चा उसके आधार पर व्यवहार कैसा हो ऐसा समवाज चलना जैसा अपना कुटुम्ब है वैसे समाज भी एक कुटुम्ब है समाज के भी विचार करने वाले लोगों में समाज का नित्रुत्व करने वाले लोगों में इस प्रकार का चलना चर्चा का चलना संस्कार का नियमितता का प्रभाव होना अपने जीवन पर व्यक्ति के तोर सामुई इसकी चिंता हमको करनी पड़ेगी नागरिक अनुशासन के पालन में हम सबको तत्पर होना पड़ेगा जहां जहां उस अनुशासन का पालन लोग कर रहे हैं वहां कोरोना का उपद्रों कम है और जहां इस अनुशासन की आदत नहों होने के कारण गड़बर हो रही वहां कोरोना की चपेट में अभी भी देश का कुछ भूबाग है और इसलिए उस अनुशासन का पालन करना ने कहा है कि देशभक्ति का स्वतंत्र देश में रूप तो नागरिक अनुशासन का स्वयम होकर सारे नागरिक पालन करते इतने वह समझदार होते यही है लक्टर अंबेडकर साहब ने भी समिधान प्रदत्त करते समय जो भाड़ में किये थे उसमें इस प्रकार की कानून व्यक्ति नियम आधिका पालन करने पर बहुत जोर दिया गया है हमको अपनी इस आदत को और ताजा और धारवाला करना पड़ेगा उसी प्रकार समाज में सद्भाव का वातावरण स्वयोग का वातावरण शांती का वातावरण बरनाना पड़ेगा शासन तो संसकार मूलक शिक्षा नीति जल्दी लाएगा लाना पड़ेगा उनको क्योंकि सारे काम शासन की नीति प्रशासन का धान में रखकर समाज को अपना मान कर अमल करने का तरीका और समाज का आचरण से सहयोग इन तीनों बातों के एकत्रा आने के बाद ही संबह होत तो शासन जैसे अपने प्रशासन को समाजोन मुख करेगी राजनीतिक लोग अपनी राजनीति को स्वार्थ मूलक से हटा कर देशहीत मूलक बनाएंगे शिक्षा जैसे वाली परिवर्तन अपने आप में करेगी वैसे हम सब लोगों का व्यवार पड़ेगा बविश्य के लिए भी यह संकट बहुत कुछ बता कर जा रहा है उसका विचार करके हमको अपने जीवन के नए मानक का विचार करते हुए उसको आचरण में लाना पड़ेगा हम सब लोग मिलकर आत्मविश्वास से इस अपने देश और अपने समाज के अपनत्व को मन में रखकर इस देश इंकट से निकाल कर सारे विश्व की मानवता का नेत्रुत्व करने वाला देश बनाने के लिए आत्मविश्वास पूर्वक प्रयतनों का परिश्वमों का सातत्य अपने करतुव में रखकर पिर एक बार हमको सकरिय होना पड़ेगा इसकी आवश्चका है हमारी भूमी का विश्व में और अपने देश की यही है कि इस संकट को आउसर बनाकर हम एक नए भारत का उत्थ इस सारे संकट को उसर बनाकर उसमें से करे ऐसी हमारी भूमी का हो इसलिए जो आवश्चक बाते मुझे लगती थी वो मैंने आपके सामने रख दी है तारे स्वेंसियों कैसा सोचते ही है और ऐसा करेंगे ही परंतु संपूर्ण समाज में सभी को ऐसा होने की आवश्चकता है इतनी एक बात को मैं आपके सामने रखता हूं और अपना यहां निवेदन पूर्ण करता हूं धन्यवाद्ट झाल झाल झाल